Hello everyone, welcome to Let's Learn It. तो आज के वीडियो में हम फाइव ऐसे एप्लीकेशंस के बारे में बात करेंगे जो आपको एज अ स्टूडेंट बहुत हेल्प करेंगे। एज अ स्टूडेंट आपके लिए ये एप्लीकेशंस बहुत हेल्पफुल रहेंगे। ये ऐप स्टूडेंट्स के अलग अलग प्रॉब्लम्स को सॉल्व करते हैं, जैसे रीडिंग हो गया, नोट्स टेकिंग हो गया, ग्रामर मिस्टेक्स, किसी क्वेश्चन का अगर आपको आंसर नहीं मिल रहा तो इस तरह के प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने में ये जो एप्लीकेशंस है वो आपके लिए हेल्पफुल रहते हैं। सो चलो देखते हैं इन एप्लीकेशंस को one by one. First app है ग्रामरली। अगर आपको स्पेलिंग लिखने में प्रॉब्लम होती है, मिस्टेक होती है, आप स्पेलिंग गलत लिख देते हैं या फिर सही लिखने के बाद भी आपको डाउट होता है, तो ये जो ऐप है वो आपके लिए बेस्ट है। ये ऐप आपको स्पेलिंग की जो आपकी प्रॉब्लम है गलत लिखने की, उसको सॉल्व कर देता है। मीन्स अगर आप गलत स्पेलिंग टाइप करते हैं अपने मोबाइल फ़ोन पे या फिर कंप्यूटर पे, ग्रामरली जो है वो आपकी ग्रामेटिकल मिस्टेक को चेक करता है एंड उसको ठीक कर देता है। तो ये जो ऐप है आपके ग्रामेटिकल मिस्टेक के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है। नेक्स्ट है कोरा। तो कोरा एक क्वेश्चन आंसर ऐप है, मीन्स इस तरह का एक प्लेटफॉर्म जहाँ पे आप अपने क्वेश्चन पूछ सकते हैं एंड आपके क्वेश्चन के आपको वेरियस आंसर वहाँ पे मिल जाते हैं और इस तरह से आप अपने डाउट्स क्वेरीज होती है उसको क्लियर कर सकते हैं। नेक्स्ट है डिक्शनरी डॉट कॉम। तो एक इंग्लिश लैंग्वेज डिक्शनरी है जहाँ पे आप बहुत सारे इंग्लिश वर्ड्स, उसके meaning, definitions, similar words, root words वगैरह आप सीख सकते हैं और ये आपको इंग्लिश सीखने में भी आपको हेल्प करता है। नेक्स्ट है अमेज़न किंडल। अगर आप भी मेरी तरह एक रीडर है, आपको भी बुक्स पढ़ना पसंद है, तो ये ऐप आपके लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। ये एक तरह से ई बुक रीडिंग प्लेटफॉर्म है जहाँ पे आप फ्री और परचेज्ड जो बुक्स है वो डाउनलोड कर सकते हैं एंड रीड कर सकते हैं उसी ऐप पे। You can build a kind of library, your own library. आप अपनी खुद की लाइब्रेरी बना सकते हैं उस ऐप पे। मीन्स वहाँ पे बहुत सारी बुक्स होती है, आपको जो भी पसंद हो आप वो डाउनलोड कर सकते हैं। और वहाँ पे बहुत सारी पेड भी होती है, मीन्स आपको परचेज़ करनी पड़ती है। तो अगर आपको उसमें से पसंद है तो आप वो भी मीन्स वो ख़रीद के डाउनलोड कर सकते हैं। अदरवाइज़ बहुत सारी फ्री बुक भी आपको वहाँ पे मिल जाएगी जो आप डाउनलोड कर सकते हैं एंड रीड कर सकते हैं। And last but not the least Notion, जो कि स्टूडेंट्स के लिए बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल है। नोशन एक नोट टेकिंग प्लेटफॉर्म है, एक kind of note storage place है। आप अपने सारे ई नोट्स नोशन पे रख सकते हैं। नोट्स के अलावा आप यहाँ पे अपने डेली जर्नल लिख सकते हैं, प्लान्स एटसेट्रा, यहाँ पे आप सब कुछ यहाँ पे ऑर्गेनाइज कर सकते हैं। तो नोशन भी स्टूडेंट्स को नोट्स को ऑर्गेनाइज करने में हेल्प करता है, तो ये भी बहुत अच्छा एप्लीकेशन है स्टूडेंट्स के लिए। So I hope video helpful रहेगा and thank you, thank you for being here.